Cochin Shipyard Limited में वैकेंसी आया हुआ है। चलिए डिटेल में समझते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं टेबल वन में क्या लिखा हुआ है, इसको समझने का प्रयास करिए। यहाँ पर सीरियल नंबर वन में देखिए और यहाँ पर लिखा हुआ है डिसिप्लिन, डिसिप्लिन में शिप ड्राफ्ट्समैन ट्रेनी मैकेनिकल के लिए, और यहाँ पर क्वालिफिकेशन लिखा हुआ है। यहाँ पर देख सकते हैं ए नंबर में पास इन एसएसएलसी, यानी कि मैट्रिक पास होना चाहिए। इसके बाद तीन साल का डिप्लोमा होना चाहिए और यहाँ पर लिखा हुआ है साठ परसेंट मार्क्स होना चाहिए। इसके बाद कैड भी बोला है, कैड भी होना चाहिए, ठीक है। अब चलते हैं आगे। यहाँ पर दूसरा नंबर में देखिए शिप ड्राफ्ट्समैन ट्रेनी इलेक्ट्रिकल के लिए, इलेक्ट्रिकल के लिए भी वही चीज़ है, यानी कि मैट्रिक पास होना चाहिए, दसवीं पास होना चाहिए। यहाँ पर लिखा हुआ है एस एस एल सी, यानी कि सेकेंडरी स्कूल लिविंग सर्टिफिकेट, और तीन साल का डिप्लोमा होना चाहिए सिक्सटी मार्क्स के साथ। और साथ में यहाँ पर देखिए दोनों में लिखा हुआ है ड्राफ्ट्समैनशिप एंड प्रोफेशनरी कैड, ये होना चाहिए। जो भी इंटरेस्टेड हैं ज़रूर ऑनलाइन एप्लीकेशन करिएगा। और यहाँ पर देखिए डेट दिया हुआ है, ये कब पोस्ट किया है, पाँच अप्रैल 2023 को, और कब तक भरना है form, last date of online application, यानी कि 19 अप्रैल तक आप ऑनलाइन एप्लीकेशन कर सकते हैं। और यहाँ पर देखिए दिया हुआ है कितना पोस्ट किसके लिए है, जैसे जनरल के लिए चौंतीस पोस्ट है, किसमें, मैकेनिकल के लिए, ठीक है, mechanical ship draughtsman trainee mechanical के लिए जनरल का चौंतीस, इसके बाद ओबीसी का पंद्रह, एससी का पाँच, ईडब्ल्यूएस का पाँच, टोटल उनसठ है। इसके बाद दूसरा नंबर में देखिए इलेक्ट्रिकल के लिए जनरल में दस, ओबीसी छः, एससी का जीरो, ईडब्ल्यूएस वन और टोटल सत्रह। और टोटल वैकेंसी आप यहाँ देख सकते हैं, टोटल है चौवालीस जनरल के लिए, ओबीसी के लिए एक इक्कीस टोटल, और एससी के लिए टोटल पाँच, और ईडब्ल्यूएस के लिए टोटल छः, और टोटल हो गया छिहत्तर, ठीक है, सेवेंटी सिक्स। अब चलते हैं आगे, देखते हैं और क्या-क्या इसमें जानकारी आपको लेना ज़रूरी है। अब टेबल थ्री में पढ़ते हैं इसमें क्या लिखा हुआ है। अच्छा, इसमें लिखा हुआ है कैटेगरी बी, कैटेगरी सी, यानी कि बेंचमार्क डिसेबिलिटी यहाँ पर लिखा हुआ है, इसको आप पढ़ लीजिएगा, रोक के सभी लोग पढ़ लीजिएगा, ठीक है। इसके बाद आते हैं टेबल फोर में क्या लिखा हुआ है, इसको समझना है। फर्स्ट ईयर यानी कि इसमें दो साल का ट्रेनिंग होगा, यहाँ पर देखिए लिखा हुआ है।
पीरियड ऑफ ट्रेनिंग देखिए टू इयर्स लिखा हुआ है, दो साल ट्रेनिंग पीरियड होगा। और यहाँ पर देखिए, यहाँ पर समझना बहुत ज़रूरी है, मैं इसको पूरा पढ़ के समझाता हूँ। The period of training shall be for two years, यहाँ पर लिखा हुआ है। However depending upon organisational requirements, availability of vacancies and individual performance, successful candidate may be consider for contractual post for a period of three years. अब यहाँ पर आपको सबसे बड़ी चीज़ समझना है, क्योंकि लोग हड़बड़ में भर देते हैं, लेकिन ये जैसे दो साल का ट्रेनिंग पीरियड कंप्लीट होगा ना, और जो कैंडिडेट सक्सेसफुल होंगे ट्रेनिंग में, तीन साल का कॉन्ट्रेक्चुअल पर आपको रखा जाएगा। यहाँ पर स्पष्ट लिखा हुआ है। हो सकता है इसी तरीके से कॉन्ट्रेक्चुअल जैसे वहाँ पर आप एक्सपीरियंस हो जाएगा आपका, तो जैसे तीन साल का है तो उसको बढ़ाते रहेगा और नेक्स्ट तीन साल या और नेक्स्ट तीन साल इस तरीके से करता जाएगा, या कभी परमानेंट भी किया जा सकता है, लेकिन मैं ये गारंटी नहीं कह सकता हूँ, ठीक है। लेकिन ट्रेनिंग कंप्लीट होने के बाद सबसे पहले आपको तीन साल का कॉन्ट्रेक्चुअल पर ही रखा जाएगा। अब यहाँ पर देखते हैं कि वेतन क्या मिलेगा। तो यहाँ पर देखिए सबसे पहले स्टाइपन लिखा हुआ है। ट्रेनिंग पीरियड में पहला साल में आपको बारह हज़ार छः सौ मिलेगा, स्टाइपन यहाँ देखिए लिखा हुआ है, ठीक है। दूसरा साल में तेरह हज़ार आठ सौ मिलेगा। और यहाँ पर क्या लिखा हुआ है, compensation for extra hour of work, यानी कि अगर कोई एक्स्ट्रा काम करता है, जिसको क्या बोलते हैं ओटी, ओवर टाइम करता है, तो पर महीने चार हज़ार चार सौ पचास रुपया लिखा हुआ है, ठीक है। और बाकी इधर में पढ़ सकते हैं। और एज क्या होना चाहिए, एज के बारे में सबसे पहले समझना है, पच्चीस साल से ज़्यादा नहीं होना चाहिए, जिसका जन्म बीस अप्रैल उन्नीस सौ अंठानवे के बाद हुआ है वही अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। इसके बाद यहाँ पर देख सकते हैं इधर में क्या लिखा हुआ है, मैं एक बार, अच्छा इधर में आप पढ़ लीजिएगा, जो भी इधर में लिखा हुआ है इसको पढ़ लीजिए रोककर। और मैं यहाँ पर टेबल फाइव में आप लोगों को बताता हूँ इसमें क्या लिखा हुआ है। एग्जाम होगा, ठीक है, और इसमें डिप्लोमा का आपको 20 मार्क्स दे दिया जाएगा। और फेज वन में ऑब्जेक्टिव टाइप ऑनलाइन टेस्ट होगा जिसमें 50 मार्क्स रहेगा, 50 क्वेश्चन रहेगा। और फेज टू में प्रैक्टिकल टेस्ट होगा इन कैड सॉफ्टवेयर, ठीक है, थर्टी मार्क्स का होगा और टोटल हंड्रेड होगा, ठीक है। टोटल मार्क्स यानी कि डिप्लोमा किए तो आपको बीस मार्क्स मिल जाएगा। इसके बाद ऑब्जेक्टिव टाइप में आपको पचास मार्क्स और practical test in CAD software में आपको तीस मार्क्स मिलेगा, ठीक है। तो इस तरह का आपको एग्ज़ाम देना होगा। और यहाँ पर देखिए लिखा हुआ है objective type online test shall be एक घंटा, यानी कि सिक्सटी मिनट, ठीक है। और आगे रोककर आप इसको पढ़ लीजिए। और यहाँ पर देखिए क्वेश्चन कहाँ कहाँ से रहेगा। जनरल नॉलेज पाँच, जनरल इंग्लिश पाँच, रीजनिंग पाँच, क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड पाँच, यानी कि मैथ, सब्जेक्टिव रिलेटेड, सब्जेक्ट से रिलेटेड थर्टी रहेगा, ठीक है। टोटल पचास हो गया, ठीक। अब चलते हैं आगे, इसको आप और ज़्यादा पढ़ लीजिए रोककर। और यहाँ पर देखते हैं क्या है। अब इधर में आप रोक रोक कर ज़रूर पढ़िएगा, पढ़ना चाहते हैं तो मैं आगे बढ़ा देता हूँ इस तरीके से। रिजर्वेशन के बारे में लिखा हुआ है, इसको पढ़ लीजिएगा। मैं आगे बढ़ा देता हूँ, रोक रोक कर पढ़ लेना है। लास्ट हो गया, ठीक है। जो भी इंटरेस्टेड हैं भर सकते हैं, लेकिन याद रखिएगा दो साल का ट्रेनिंग पीरियड और ट्रेनिंग पीरियड ख़त्म होने के बाद कितना सैलरी मिलेगा वो भी नहीं लिखा हुआ है, और तीन साल का कॉन्ट्रेक्चुअल तो बोल चुका है, ठीक है।